हेलो एवरीवन, तो आज हम इस वीडियो के द्वारा सीबीएसई बोर्ड का हिंदी, जो कि क्लास नाइन्थ का है, इसके स्पर्श भाग एक के चैप्टर नंबर फाइव वैज्ञानिक चेतना के वाहक चंद्रशेखर वेंकट रामन, इसे पढ़ रहे थे। अगर आपने पार्ट वन नहीं समझा है तो पहले आप पार्ट वन को समझ लें ताकि आपको ये चैप्टर समझने में आसानी हो। तो आइए इसे हम स्टार्ट करते हैं। रामन ने अनेक ठोस द्रवों और तरल पदार्थों पर प्रकाश की किरण के प्रभाव का अध्ययन किया। उन्होंने पाया कि जब एक वर्णीय प्रकाश की किरण किसी तरल पदार्थ पर या ठोस रवेदार पदार्थ से गुजरती है तो गुजरने के बाद उसके वर्ण में परिवर्तन आता है। वजह यह होती है कि एक वर्णीय प्रकाश की किरण के फोटोन जब तरल या ठोस रवे से गुजरते हैं तो इनके अणुओं से टकराते हैं, तो इस टकराव के परिणाम स्वरूप वे या तो ऊर्जा का कुछ अंश खो देते हैं या पा जाते हैं। दोनों ही स्थितियां प्रकाश के वर्ण अर्थात रंग में बदलाव लाती है। एक वर्णीय प्रकाश की किरणों में सबसे अधिक ऊर्जा बैंगनी रंग के प्रकाश में होती है। बैंगनी के बाद क्रमशः नीले, आसमानी, हरे, पीले, नारंगी और लाल रंग का नंबर आता है अर्थात वर्ण। इस प्रकार लाल वर्णीय प्रकाश की ऊर्जा सबसे कम होती है। एक वर्णीय प्रकाश तरल या ठोस द्रवों से गुजरते हुए जिस परिमाण में ऊर्जा खोता या पाता है, उसी हिसाब से उसका वर्ण अर्थात रंग परिवर्तित हो जाता है। रामन की खोज भौतिकी के क्षेत्र में एक क्रांति के समान थी। इसका पहला परिणाम तो यह हुआ कि प्रकाश की प्रकृति के बारे में आइंस्टाइन के विचारों का प्रायोगिक प्रमाण मिल गया। आइंस्टाइन के पूर्ववर्ती वैज्ञानिक प्रकाश को तरंग के रूप में मानते थे, मगर आइंस्टाइन ने बताया कि प्रकाश अति सूक्ष्म कणों की तीव्र धारा के समान है। इन अति सूक्ष्म कणों की तुलना आइंस्टाइन ने बुलेट से की और इन्हें फोटोन नाम दिया। आइंस्टाइन ने इस किरण को, सूक्ष्म कण को इन्होंने फोटोन नाम दिया और कहा कि इसकी तुलना इन्होंने बुलेट से की। अति सूक्ष्म कणों की तुलना इन्होंने बुलेट से की। रामन के प्रयोगों ने आइंस्टाइन की धारणा का प्रत्यक्ष प्रमाण दे दिया, क्योंकि एक वर्णीय प्रकाश के वर्ण में परिवर्तन यह साफ तौर पर प्रमाणित करता है कि प्रकाश की किरण तीव्रगामी जो तीव्रगामी है, सूक्ष्म कणों के प्रभाव के रूप में व्यवहार करती है। तो कैसे ये चेंज हो रहा है, ये उन्होंने साबित किया। रामन की खोज की वजह से पदार्थों के अणुओं और परमाणुओं के आंतरिक संरचना का अध्ययन बहुत ही आसान हो पाया। पहले इस काम के लिए इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी का सहारा लिया जाता था। यह मुश्किल तकनीक है और गलतियों की संभावना बहुत अधिक रहती है। रामन की खोज के बाद पदार्थों की आणविक और परमाणविक संरचना के अध्ययन के लिए रामन स्पेक्ट्रोस्कोपी का सहारा लिया जाने लगा। यह तकनीक एकवर्णीय प्रकाश के वर्ण में परिवर्तन के आधार पर पदार्थ के अणुओं और परमाणुओं की संरचना की सटीक जानकारी देता है। इस जानकारी की वजह से पदार्थों का संश्लेषण प्रयोगशाला में करना और तथा अनेक उपयोगी पदार्थों का कृत्रिम रूप से निर्माण संभव हो पाता है। कृत्रिम जिसको मानव के द्वारा बनाया गया है। रामन प्रभाव की खोज ने रामन को विश्व के चोटी के वैज्ञानिकों की पंक्ति में लाकर खड़ा कर दिया। पुरस्कारों और सम्मानों की तो जैसे झड़ी सी लग गई, लाइन लग गई। उन्हें सन 1924 में रॉयल सोसाइटी की सदस्य सदस्यता से सम्मानित किया गया। सन उन्नीस सौ उनतीस में उन्हें सर की उपाधि प्रदान की गई। ठीक अगले ही साल उन्हें विश्व के सर्वोच्च पुरस्कार भौतिकी में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्हें और भी कई पुरस्कार मिले, जैसे रोम का मैत्यूसी पदक, रॉयल सोसाइटी का ह्यूज पदक, फिलाडेल्फिया इंस्टीट्यूट का फ्रैंकलिन पदक, सोवियत रूस का अंतर्राष्ट्रीय लेनिन पुरस्कार आदि। सन उन्नीस सौ चौवन में रामन को देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। वे नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय वैज्ञानिक थे। उनके बाद यह पुरस्कार भारतीय नागरिकता वाले किसी अन्य वैज्ञानिक को अभी तक नहीं मिल पाया है। उन्हें अधिकांश सम्मान उस दौर में मिले जब भारत अंग्रेजों का गुलाम था। तो ये बहुत बड़ी बात है कि अपने कार्यों के द्वारा, अपने संघर्ष के द्वारा उन्होंने ये सारी चीज़ें अपने जीवन में पाई। उन्हें मिलने वाले सम्मानों ने भारत को एक नया आत्मसम्मान और आत्मविश्वास दिया। विज्ञान के क्षेत्र में उन्होंने एक नई भारतीय चेतना को जागृत किया। लोग और ज़्यादा मोटिवेट हुए इस चीज़ की ओर। भारतीय संस्कृति से रामन को हमेशा ही गहरा लगाव रहा है। अपने देश के हैं और अपने देश की सभ्यता, संस्कृति, अपने देश का विकास, इन पर इनको बहुत ज़्यादा लगाव है। उन्होंने अपनी भारतीय पहचान को हमेशा अक्षुण्ण रखा। अंतर्राष्ट्रीय प्रसिद्धि के बाद भी उन्होंने दक्षिण भारतीय पहनावे को नहीं छोड़ा। हमेशा अपने भारतीय पहचान को प्रदर्शित करने की कोशिश की कि ये हमारे भारतीयों की पहचान है। और उन्होंने अपने दक्षिण भारतीय पहनावे को भी कभी नहीं छोड़ा, जबकि वे इतना ज़्यादा फेमस हो चुके थे। वे कट्टर शाकाहारी थे और मदिरा से सख्त परहेज करते थे। जब वे नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने स्कॉट होम स्टॉकहोम गए तो वहाँ उन्होंने अल्कोहल पर रामन प्रभाव का प्रदर्शन किया। बाद में आयोजित पार्टी में जब उन्होंने शराब पीने से इनकार किया तो एक आयोजक ने परिहास यानी मजाक उड़ाते हुए उनसे कहा कि रामन ने जब अल्कोहल पर रामन प्रभाव का प्रदर्शन कर हमें आह्लादित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी तो रामन पर अल्कोहल के प्रभाव का प्रदर्शन करने से परहेज क्यों? अब वहाँ एक व्यक्ति के द्वारा मजाक उड़ा गया मजाक उड़ाया गया कि रामन ने जब अल्कोहल पर रामन का प्रभाव प्रदर्शन कर हमें और ज़्यादा उकसाया, उकसाने में कोई कसर नहीं छोड़ी तो रामन पर अल्कोहल के प्रभाव का प्रदर्शन करने से हम परहेज क्यों रखें? रामन का वैज्ञानिक व्यक्तित्व प्रयोगों और शोध पत्र लेखन तक ही सिमटा हुआ नहीं था। उनके अंदर एक राष्ट्रीय चेतना थी। वे देश में वैज्ञानिक दृष्टि और चिंतन के विकास के प्रति पूरी तरीके से समर्पित थे। उन्हें अपने शुरुआती दिन हमेशा ही याद रहे, जब उन्हें ढंग की प्रयोगशाला उपकरणों के अभाव में काफ़ी संघर्ष करना पड़ा था। इसलिए उन्होंने एक अत्यंत उन्नत प्रयोगशाला और शोध संस्थान की स्थापना की जो बेंगलोर में स्थित है और उन्हीं के नाम पर रामन रिसर्च इंस्टीट्यूट नाम से जानी जाती है। ये भौतिक शास्त्र में अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए उन्होंने इंडियन जर्नल ऑफ फिजिक्स नाम शोध पत्रिका प्रारंभ की। अपने जीवन काल में उन्होंने सैकड़ों शोध छात्रों का मार्गदर्शन किया। जिस प्रकार एक दीपक से अन्य कई दीपक जल उठते हैं, उसी प्रकार उनके शोध छात्रों ने आगे चलकर काफ़ी अच्छा काम किया। उन्हीं में कई छात्र बाद में उच्च पदों पर प्रतिष्ठित हुए। विज्ञान के प्रचार प्रसार के लिए वे करंट साइंस नामक एक पत्रिका का भी संपादन करते थे। रामन प्रभाव केवल प्रकाश की किरणों तक ही सिमटा नहीं रहा या नहीं रहा था। उन्होंने अपने व्यक्तित्व के प्रकाश की किरणों से पूरे देश को आलोकित और प्रभावित किया। उनकी मृत्यु 21 नवंबर सन 1970 के दिन बिरासी वर्ष की आयु में हुई। तो इन्होंने विज्ञान को, साइंस को बहुत ही आगे लेकर ये गए। प्रयोगशालाओं में बहुत कम चीज़ों के साथ, अभाव के साथ इन्होंने कार्य को आगे बढ़ाया और बेंगलोर में इन्होंने उन्नत प्रयोगशाला भी खोला, जिसमें सुविधाएँ लगभग मौजूद हों। रामन वैज्ञानिक चेतना और दृष्टि के साक्षात पर प्रतिमूर्ति थे। उन्होंने हमें हमेशा ही यह संदेश दिया कि हम अपने पास घट रही विभिन्न प्राकृतिक घटनाओं की छानबीन एक वैज्ञानिक दृष्टि से करें कि ऐसा क्यों हो रहा है। तभी तो उन्होंने संगीत के सुर ताल और प्रकाश की किरणों की आभा आभा यानी चमक के अंदर से वैज्ञानिक सिद्धांत खोज निकाले। हमारे आसपास ऐसी न जाने कितनी ही चीज़ें बिखरी पड़ी है जो अपने पात्र की तलाश में है। ज़रूरत है रामन के जीवन से प्रेरणा लेने की और प्रकृति के बीच छुपे वैज्ञानिक रहस्य का भेद करने की, भेदन करने की, उसको तोड़ने की, कि जो भी चीज़ें हो रही हैं उसके पीछे कारण क्या है। तो हमें भी इनसे सीख लेनी चाहिए। उम्मीद है आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना ना भूलें। Thank you.